कशम भगवान की मेरा पर चले तो बही मान को गोरी से मार दूँँ आश्था भूलो आश्था वरना अटेम्ट तु मुर्डर का चार्ज लग जाएगा जिरो चिकुखाओ और शांती से काम लो शांती से शांती कौन शांती किसकी शांती ना वो मेरी शांती ना मैं उसका बाप उसको मेरी जाधा से करकर दो अरे भाई मुझे क्या मालूम था कि शांती तुम्हारी लड़की का नाम है लेकिन अब तुम लड़के को भी नहीं दोगे लड़की को भी नहीं दोगे तो आखिर ये सब कुछ काउन ले जाएगा तुम्हारी मरने के बाद देखो वकील साथ एक बात कहो तुम वसीयत नामे में जो चाहे लिख लो लेकिन मैं मरने वाला नहीं क्यों क्यों अजी आप वकील है कि मौद कछे के दार मेरी मर्जी एक बार कहे दिया कि नहीं मरूँगा तुम नहीं मरूँगा पिर आदा क्यों बदल रहे हो भाई बरसों के बाद तुम एक केस मिला है और तुम आधे रास्ते में से वापिस चले जा रहे हो इसी उमीद पर मैंने तुमें आधाने के चिकों खिला दिये अब मुझे और नुफसान ना पहुचाओ तुम जल्दी किसी तरह मरो एक बार कह दिया कि नहीं मरूंगा मर्द की बात एक जबान एक अब तुम एक बार कहो सो बार कहो हजार बार कहो लेकिन मैं मरने वाला नहीं मगर भाया बात यह है देखो ए मिस्टर किदर आईए जी आपने कुछ मुझ से फरमाया जी हाँ, इदर आईए आई हाजी फरमाये आप एक मरीज के साथ ऐसी बातें करते हैं दॉक्टर के मेनद पर पानी भेरना चाहते हैं कौन है आप? आप कौन है मैं हॉस्पिटर का असिस्टेंट इंचार्ज डॉक्टर अनन्द ओ, डॉक्टर आनन्द भरी खुशी हुए आप से मिल गाते हैं लेकर आप है कौन? जी मैं, मैं एस परकाश B.L.B हूँ आप रत्नादेवी को जानते हैं मैं उन्ही का पतनी हूँ ने, ने, मैं उनकी ननत का पती हूँ तो आप एक वकील होते हुए खिलाफ कानून हरकत करते हैं मिस्टर परकाश आप में मुकदमा चला जा सकता है जी हाँ, सेक्शन नंबर खैर गोली माली है डाक्टर साब करों क्या आथ बहुत दिनों से कोई केस नहीं मिलता मुद्दत के बाद एक केस हाथ में आया था सो वो भाई भी मरना नहीं चाहता तो आप उसे जबरतस्ती मार देना चाहते हैं मिस्टर परकाश अगर आप शरीफाद में नहीं होते हैं तो आप आप से बहुत बुरी तरह से पेश आता आप जाए चुपचाब यहां से तो दक्टर साहब जहां आपने इतनी महर्मानी की है महर्मानी और कर दीजे आप यह कात मुकदमा दिला दीजे आज कल धंदा बिलकुल बन है सुसराल में भी कोई काम नहीं फिर कभी मिलिये मैं देखू नमस्ति थैंक्यो हलो डॉक्टर आपको फिर यहां देंकर बहुत खुशी हुई मुझे भी आप लोगों वापे साकर गड़ी खुशी हुई कितेन दिन पाह रहे बस यही कुछार साल और सुलाईय कहां कहां घूमाए और सुलाईय कहां कहां घूमाए क्यो बात ही कुछ ऐसी आप नटोट मामा चंदू आउट हो कि नहीं उसके पैमे बहुत लगी मैंने देखा नहीं राजू क्यों नहीं देखा माँ चले तुम चंदू के जगा पे खड़ी दो फिर बताना तुम जाओ खेलो खेलो ना राजू चलो ना मा चलो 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 अब बता हो क्या करूं जाओ तुम जाओ खड़े रहा अब तारी तींग करो अब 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 मर गए मा आ गए अब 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 सामने तो हूँ तुम्हे कई बार कहा है के अपनी आँखों का टेस्ट कराओ लेकिन तुम अपनी जंदुरुस्ती का बिलकुल खयाल नहीं करती मैं जरा अपनी हेल्थ बनाने के लिए किर्किट खेल रहा था आओ तुम भी आओ यह खेल कुछ तुम ही को मुबारख हो सिंग कटवा के बच्छों में शामिल होते हो यह बुढ़े चोचले और किसी को दिखा रहा अरे क्यों जगरा देया तुम लोग काय का जगरा है देखो न मा यह लोग इतने बड़े होके गेन खेल रहे हैं हाँ, अच्छा में बड़े हैं तुम यह कर दो हाँ हाँ किम किम करते कारे यह कहते हैं कारे सोजा तो है सपनों में